हेलो बच्चो, गुड मॉर्निंग, आज हम करेंगे वर्ब्स की फॉर्म, आपको सिंपल पास्टेंस करवाने से पहले थोड़ी एक आपके साथ वर्ब्स की फॉर्म शियर करना जाहूंगी, हमने पहले प्रेजन्ट कॉंटिनू स्टेंस किये थे, जिसमें मैंने आपको बताय करता है था कि वर्ड की फॉर्स फॉर्म लगती है ऊसके साथ इं एंजह लगता है लेकिन अगर सिंपल पास्टेंस की बात करें उसके लिए कुछ वर्ब्स की फॉर्मस याद रखने पड़ेंगी, कुछ तो सिंपल होते जिनके साथ एडैनी लगता है वो रगलर वर्ब्स के रूल्स बताऊंगी अभी थोड़ा सा देखते हैं जैसे कि प्रेजेंट में हमेने आपको पताया कि फर्स फोर्म लगता है और पास्ट में सेकंड फोर्म लगता है और कुछ सिंपल इडी लगता है पहले वह उनको देख लेते हैं जैसे लुक का लुक्ट आएगा प्ले का प्लेट, वॉक का वॉक्ट, एंड कुक का कुक्ट, क्लीन का क्लीन, पेंट का पेंटिट, एड का एड़िट, एंड वांट का वांटिट, यह सिंपल है जिनके साथ हम एडी लगाएंगे, सिंपल एडी लगता है, सिंपल पास्टेंस की बात करने हूं कि प्रेजेंट में फ अगर ED लगा है तो हमें पता लग जाएगा कि यह सिंपल पास्टेंस है ठीक है और इसके साथ कुछ और भी है यह जैसी यह है वोश का वोश्ट है टॉक का टॉक्ड अब मैंने आपको पहले पता है इल्रेगुलर वर्ट फोर्म भी होती है ठीक है जिनको हमें याद करना पड और इसके साथ सब्यक्त zone का रहिए याद रखना है फवान के और इसके साथ आपको यह भी याद रखना है और ये एक बाद दुबारा पढ़ लेते हैं, जीखिए दुबारा पढ़ लेंगे ये आपको याद करना है, आपको जैसे हमने टेबल 2 का, 3 का, जैसे मुल्टिप्लिकेशन में मैस में करते हैं, तो हमें टेबल आने चाहिए ना, वैसे हमें ये भी आने चाहिए, ठीक है ना, सिट का सैट, स्टेंड का स्टुड, मेक का मेट, फॉल का फैल, नो का न्यू, और टीज का टॉट, हाइट का हिट, एन फील का फैल्ट, ठीक है, और बस ये हैं आपको बस एक बार आप पे इनको याद करिए, फाइफाइफ करके याद करिए, और इसके बाद हम सिंपल पास स्टेंस के बारे में और प्रैक्टिस करेंगे, थेंक यू बिटा, गॉड ब्लेस यू